राधे राधे फ्रेंड्स आज है लड़ू गुपाल का बर्डे और लड़ू के लिए मैं बना रही हूँ गाजर की खीर गाजर की खीर बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और बहुती कम टाइम में ये बनके हो जाती है तो यह 3-4 गाजर की खीर अच्छी खासी बन जाती है तो मैंने आप ना 3 गाजर ले ली है सबसे पहले गाजर को अच्छी से छील लेना है तो आप अपनी फैमली के इसाब से गाजर की क्वांटिटियां पे ले सकते हो और खीर के साथ-साथ हम लड़ू को पाल का पीरिया मक् करना है आज हम करने वाले हैं लड़ू गपाल के दर्शन और खीर और बटर बनाने के बाद फिर हम लड़ू का बर्ड़ भी सेलिबरेट करेंगे तो कि ना बिटिया गई है लड़ू पाल के लिए केक लाने के लिए दो से तिन दिन से लगातार लगी हुए कि मेरे को मठकी चाहिए लड़ू के लिए मठकी वाला केक चाहिए तो वह केक लेने के लिए गई हुई है और जब तक वह केक लेकर आएंगे तब तक मैं खीर और बटर दोनों बनाके रेडी कर लोगी तो यो कद्दू कस का मीडियम वाले साइड है उससे मैंने गाजर को कस लिया ताकि ब क्याम मैंने डाल दिया है घी तो सबसे पहले हम लोच्ट कर लेंगे ड्राइप रूट तो आपने केड में Annoyal डाल सकते हो तो आज मैं डाल रही हूं बादाम और सके न्युद्ध नदी किसमिस काजू भी डाल देती हूं लेकिन आज काजू खतम हो रखा है तो बदाम को दो मिंट के लिए घी में अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद किसमिस को डालेंगे जोगी बदाम को थोड़ा सब जादा टाइम लगता है और किसमिस तो यह डालते ही फूल जाएगी यदि साथ में डाल दी तो बदाम तो कच्छे रह जाएंगे और किसमिस फिर काली पड़ जाएगी इसलिए जब बदाम को लगे ना एक डेड मिंट हो गया है उसके बाद ही आपने किसमिस डालनी है और किसमिस तो 40-40 सेकंड में अच्छे से फूल जाती है तो सभी ड्राइ कम है तो थोड़ा सगी आप और भी एड कर सकते हो फ्री से ले आई हूँ दूद क्योंकि अब आपने इसमें दूद एड करना है तो एक से दो मिंट के लिए गाजर को और भून लेंगे और अब हम क्वांटिटी के हिसाब से इसमें दूद एड कर देंगे तो गाजर ना थ दूद की दूद डालेंगे बाद में हम इन लगे कि जादा गाड़ा हो गया है तो हम बाद में भी एड कर सकते हैं तो यहां पर इतना क्वांटिटी का कोई बहुत जादा इश्यू नहीं है चावल की खिर बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है यह गाजर की खिर बहुत जल्दी बनके रैडी हो जाती है दस मिंट में यह रैडी हो जाएगी तो बीच बीच में हम इसको चलाते रहेंगे और अब बना लेते हैं मखन मखन मनाने के लिए मुझे यह वाला चाहिए पतिला तो इसी मेरे को खाली करना पड़ेगा तो दूद को मैंने ट्रांस करना हो ना तो सुबह ही निकाल देती हूं और जब तक काम कुम करके खतम होते हैं तब तक इसका टंपरेचर एकदम नोर्मल हो जाता और आदे से ज्यादा बटर तो अपनी आप ही निकल जाता है फिर बहुत ही कम मैनत लगती है तो आज पिर मैंने इसमें हलका थोड़ा सा गरम पानी भी एड़ किया तक इसका टंपरेचर थोड़ा सा सेट हो जाए और हां यहां पर मैं आपको एक बात बता दूं मैं जो मलाई इकठी करती हूं दूद की मलाई इकठी नहीं करती हूं योगि दूद की मलाई तीन से चार दिन के बाद ना उसमें फिर स्मैल आने ल जैसे में टाइम लगता है या मलाई की quantity हो जाती है तब भी बना लेती हूं दूद यहां पे मैंने ले लिया है हैंड ब्लेंडर और इसे बहुत हीजल्दी बटर निकल के रैडी हो जाता है और यह देखिये हमारा बटर भी निकल के हो गया है रैडी और अब घाल लेंगे तो बठर निकालने confirm के लिए नम हो तरह हाथों के चिपके नहीं तो पतिलबे में रखते है कि अम लिए धिये हैं तुढ़ा हिएक अश्ट कषें estási कि नहीं बन गई खीर लगबग बन ही गई थी अब मैंने इसमें एड़ कर दी है स्वाद के अनुसार चिन्नी और चिन्नी डालने के साथ ही मैंने जो ड्राइफूट भून के रखे देना उनको भी एड़ कर दिया है अब दो से तीन मिंठी और लगेंगे क्योंकि खीर अच्छी से पक गई है और आंच को भी ना मैंने बहु जादा सलो कर दिया जितनी देर तक हम सलो आंच पे रखेंगे ना खीर को खीर का टेस्ट भी उतना ही अच्छा हो जाएगा और जो ड्राइफूट से ना वो कटोरी में घी जम गया था इसलिए मैंने उसमें भी गरम खीर डालके उसका सारा का सारा घी उतार लिया घी बरबाद नहीं होना चाहिए और यह पतिला अब मैंने रख दिया प यह स्मैल हो जाती है और दूसरा उसमें निकालने में पहला थोड़ी महनत लगती और यह दही ही की आपने ठैब बनाना हो ना उच्छा करने खीर जब तक आफ सारे काम को में चाहिए और पिर दो सर दीन मिंडर stump अच्छा निकल आता है तो यहां पे मैंने लड़ो बपाल के लिए बटर भी राड़ी कर लिया है और यह देखिए हमारी खीर भी एकदम से राड़ी होगी है ना वह ज़्यादा गाड़ी हुई है और एकदम से पतली हुई है और गाजर का सीजन है तो आप ना यह गाजर की बच्चे बड़े सबको बहुत जादा पसंद आने वाली है तो चलिए सबसे पहले लड़ो गोपाल के लिए हम कटोरी में निकाल लेते हैं और इधर केक भी हमारा आ गया है और यह देखिए हमारे लड़ो का केक लड़ो गोपाल मटकी में भरा हुआ मक्खन तो केक भी आ गया है खीर भी बन गई है बटर भी बन की हो गया है रैड़ी तो चलिए लड़ो गोपाल का बरड़े सेलिबरेट करते हैं तो यह है हमारा प्यारा लड़ो गोपाल हैप्य वर्डे लड़ो गोपाल इन दिनी आतो बोलो हो गारा लड़ो गपाल का बरड़े सेलिबरेट करने के बाद मैं वापस से फिर से आ गई हूं कीचन में और आज खाने में मैंने बनाई है कड़ी कड़ी बनके हो गई है रेड़ी साथ में मैंने आटा भी लगा लिया तो आटा थोड़ा सा ही लगाया तो कड़ी के साथ बाजरी की रोटी भी बनानी है और गें हूं कोई उनकी भी तो फ्रेंड्स मैं मिलती हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और आपको आज की वीडियो कैसी लगी मुझे नमत भूना बाइ प्रेंड्स मिलती है नेक्स्ट वीडियो में